इसका लास थाइप है त्रांस लोगेशिन ना उसा ही पता चाल रहे हैं त्रांस लोकेशिन मतला मुवमिंट नैचरली भी हो सकता है किसकी वज़े से ट्रांसपोजोंस अपने पढ़ा है थानसपोजोंस are what they are the jumping genes that will move from one place to another place दो तरीके से वो जंप करते हैं कट पेस्ट एक जगे से जीन कट के और दूसरी जगे लगा दिया यह देके और कॉस कॉपी पेस्ट एक जगे से कॉपी किया और दूसरी जगे पेस्ट कर दिया जगे से जीन कोटाएंगे और दूसरी जगे बेज देगे इसी की वज़े से बहुत सारी कैंसर होते हैं पर एक्जामपल आपने सुना हो बहुत कीमस कैंसर है बर्कित लिम्फोमा इस केस में क्या होता है एत्थ क्रोमोजोम से जीन उटके कहा है जाला है 14th क्रोमोजोम से और वो continuous बर्कित बर्कित लिम्फोमा एक और फेमस एक्जामपल है इसका लुकीमिया दाट इस जीनस च्रोम्सोम नीफ जीनस लुकीमिया इसकी वज़ेस से क्या कॉस हो रहा है लुकीमिया टो दिस्स फांस्वोकेशन कि नहीं भी नोन लॉमोउगस प्रोमोजोंद इन क्रोमोजोम्जोंग इस खांप यह निया तो है ओप अब हमने यह तो पढ़ा कि मुटेशन किसके साइप की होती है और क्या क्या है अब कौन-कौन से एजेंट्स यह मुटेशन कर सकते हैं मैंने आपको सबसे पहले लेक्चर के सार्टिंग में बताया नाचुरल लाइक टोटोमारिजम आटिफीशल में क्या हो सकते हैं बालोजि अब क्यों सकते हैं जैसे इथाइल मिथेन सल्पोनेट मिथाइल मिथेन सल्पोनेट और मैंने फ्रेमशिप्ट में आपको बहुत सरी केमिकल्स के नाम बताये हैं प्रोफ्लावन एक्रदीन ओरेंज एटीवियार इस ओल अधर क्यामिकल्स विच्टु दू धी म्यूटेशन और फिजिकल्स नो हो सकते हैं हमारी राइशन दो तरी की राइशन होती हैं आपको पता हैं वन इस आइज एज जाप्ल्स एक्स रेस गामा रेस जैसे मैंने अभी आपको बताया था में स्वामी नातन ने गामा रेस का यूस करके स्ट्रेमी वार्फ वाराइडीज अच्छा उसके अलाबा नोन आयोनाइजिंग डाइशन में यूवी रेस यूवी रेस क्या करते हैं यूवी रेस में सबसे लीथर होती है यूवी रेस सी क्योंकि इसकी बेवलेंग पार्थ कमैट अब हाइज फ्रिक्वेंसी इस अरां टूएटी नैनोमेटर तू काल थाइमिंग डाइमर फॉर्मेशन राइट अच्छा वट विल आपन इसके अलाबा बाइलोजिकल एगेंस में क्या हो सकते हैं वारूस बैक्टेरिया यह लीच वाट बेलीच वाट मुटेशन तो इस आधर एगेंस विश्कें कॉस्ट मुटेशन नहीं होई थी हम पीनो आटाइप को क्या बोलते य इसके अलावा दो म्यूटेशन और हैं जो माइक्रोब्स को लेके बहुत ज़ादा यूज होती है और इससे भी AIPMT दो जार तीन या चार में कोशन आ चुका है प्रोटोट्रोप और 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 बोलेंगे जो एक मीडिया में ग्रोव कर सकते हैं जिनको बहार से कुछ नहीं चाहिए वह minimal media में किसी भी minimal media में वह easily grow कर सकते है that is proto मान लो इस proto ट्रॉप में क्या हुआ थाइमीन बनाने वाले enzyme को उन्हें खराब कर दिया तो अब यह क्या बन गया थाइमीन के लिए ओक्जोट्रॉप मान लो इस proto ट्रॉप में कोई लुटेशन होई और अबने क्या किया थाइमीन बनाने वाले enzyme को घराब कर दिया तो क्या होगा अब यह नहीं बने गया जब तक आप बहार से थाइमीन डालोगे यह ऑक्जोट्रॉप बिना थाइमीन के ग्रोह नहीं करेगा तो डैफिशेंसी वाले और उसको ग्रोव करने के लिए बाहर से थाइमिन चाहिए वह कुछ भी उसकता है तो यह यह कैसे हैं अब इने कंडिशनल मुटेशन का है अगर अगर आपने को मुटेशन कर दी तो उस पर्टिकुलर मुटेशन के लिए क्या हो जाएगा और इसके लिए अब है उसे वह कंडिशन चाहिए सब्सक्राइब नहीं करेंगा इसके रावा कंडिशनल मुटेशन में और भी एक लो टैंप्रेचर पे वह वाइंटाइप की तरह काम करता है और अ मुटेशन के हिसाब से वह अपने फिनोटाइप को चेंज करने नॉर्मल इंपरेचर में तो परमे से वह लेकिन आप टैंपरेचर बढ़ा होगे तो ग्या शो करेगा म्यूटेशन फिनोटाइप इसके अलावा दो मुटेशन और होती है लोस अफ़ंच्छन मुटेशन अपने अपने पटैशन नाम से पता संबना लोस अफ़ंच्छन मुटेशन की वज़े से लोस हो गया हूँ और उसमें मुटेशन की वज़े से गेन हो गया कैसे हुआ आपने दो नाम सुने हैं कैंसर जब हम पढ़ते हैं वन इस ट्यूमर सप्रेसर जी और एंड वन इस प्रोडोन को जी क्या होता है हमारी बॉडी में कैंसर को प्रिवेंट करने के लिए यह पाल्वेडी बॉडी में एक रिशिस्टंट मेकानिजम है यह दिस तुमर सप्रेसर जी इसका फेमस एक्जामपल है यह पाली बॉडी में अगर कोई भी आर्र होता है तो यह एक्टिवेट हो जाता है और यह उस एर्र को क्या करेगा पटिकुलर सेल को बोलेगा आप प्र यह पाली में प्रोटोन को जीन में क्या होता है प्रोटोन को जीन में क्या होता है पांब्टिकिवाइट करते हैं और मालोग यह अक्तिवेट हो जाए धेद को युमर शेप्रेसर जीन का तो क्या होला है लॉड्स लेकिन अगर प्रोटोन को जीन एक्रेट हो गए तो यह एक सेल डिवीजन में बनना तो चाहिए तो जड़ा सा पट यह इतना बनाएंगे एक एसी म्यूटेशन होई जो इनको एक्टिवेट कर लिया और इनको किसमें चेंज कर लिया और उनको जीन में तो वो क्या होगा? व्यूटेशन कॉस करेगा स्टाप